सत्रह सीजन और छह टीम। क्या दिनेश कार्तिक कभी जीत पाए आईपीएल ट्रॉफी या खाली रह गया हाथ? दिनेश कार्तिक के सत्रह साल का आईपीएल करियर खत्म हो गया है। राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ आईपीएल 2024 का एलिमिनेटर मुकाबला कार्तिक के करियर का आखिरी मैच था। इस मैच में टीम को हार मिली और कार्तिक का करियर भी खत्म हो गया। कार्तिक को 2008 की नीलामी में दिल्ली डेयरडेविल्स ने खरीदा था। उसके बाद से अभी तक वह छह टीमों का हिस्सा रहे हैं। कार्तिक उन सात खिलाड़ी में शामिल थे जिसने अभी तक आईपीएल का हर सीजन खेला है। कभी आईपीएल जीत पाए हैं कार्तिक? दिनेश कार्तिक पिछले तीन सीजन से आरसीबी का हिस्सा है। यह टीम कभी ट्रॉफी नहीं जीती है। 2015 में भी वह आरसीबी के साथ थे। शुरुआती तीन साल वह दिल्ली की टीम में थे और उसे भी ट्रॉफी नहीं जीती है। फिर कार्तिक किंग्स इलेवन पंजाब गए, उसके पास भी ट्रॉफी नहीं है। केकेआर के लिए कप्तान के रूप में कार्तिक खेले, वहां भी उनका हाथ खाली रहा। लेकिन 2013 में मुंबई इंडियंस का हिस्सा रहते हुए दिनेश कार्तिक को आईपीएल ट्रॉफी जीतने में सफलता मिली थी। 2013 में बल्ले से बेस्ट प्रदर्शन। 17 सीजन के आईपीएल करियर में दिनेश कार्तिक ने सिर्फ एक ही बार 500 से ज्यादा रन बनाए हैं। ऐसा उन्होंने 2013 सीजन में किया था। मुंबई के लिए कार्तिक ने 510 रन बनाए थे। फाइनल में चेन्नई सुपर किंग्स को हराकर मुंबई ने खिताब जीता था। मुंबई ने कार्तिक ने लगातार टॉप ऑर्डर में खेलने का मौका दिया था। उसी साल कार्तिक चैंपियंस ट्रॉफी जीतने वाली मुंबई इंडियंस टीम का भी हिस्सा थे। 2016 और 2017 में वह गुजरात लायंस की टीम में थे। मुंबई छोड़ने का है अफसोस। दिनेश कार्तिक को मुंबई इंडियंस छोड़ने का अफसोस भी है। कुछ समय पहले उन्होंने रविचंद्रन अश्विन के यूट्यूब चैनल पर कहा था कि उन्होंने जीवन के सबसे बड़े मलाल में एक है कि उन्होंने मुंबई इंडियंस के साथ रिटेन नहीं रहने का फैसला किया। कार्तिक के अनुसार मुंबई उन्हें बड़ा खिलाड़ी बनने में मदद कर सकती थी। इसके साथ ही उनके पास कई और ज्यादा आईपीएल ट्रॉफी होती।